हेलो नमस्कार मैं मुन्नी कुमारी आपका इस चैनल पर स्वागत करती हूँ चलिए आज मैं थोड़े मेरी गॉल्ड के सीड्स को रख लेती हूँ ताकि अगले मौसम में इससे में पौधे उगा करके और अपने बग्या में लगा सकती हूँ यह हैं दो चारत लिए हो तो हम लोग तो नंसरी से भी ला सकते हैं पर मांत लिए आपके पास बहुत ज्यादा जगह है जिसे च्छ Alecant लगाना हो या आगे आपके बहुत सा ज्यादा जगर है तो कितना खरीद के अप लगाएंगे तो क्यों ना हम खुद ही शीट्स को रख लें और अगले मौसम में तयार करके और उसे मैं अपनी गंबली में लगाऊं और पूरे बग्या को महकाऊं तो चलिए यह कुछ फूल है जो पहले खिले थे जिन्हें मैं इसी में छोड़ दी थी ताकि वह सूप करके तयार हो जाए तो उन्हें मैं तोर लेते हैं तोर के इस तरह से परसे तोर के एक अत्रित कर लिजिए सब्सक्राइब जाए तोर के इस तरह से आप कर दोखना है पहले जो फूले आए होते हैं उन्हें आप शोल पेचिए ताकि वह भीज के लिए तयार होते रहे और जब वह तयार हो जाता है जब हो सूख जाता है तब आप उन्हें नाश्ट में तोड़ने के बाद जब हम इस तरह से तोड़ते हैं तो देखिए कैसा आपकर पालता है यही हमारा देख रहे हैं यही हमारा देखिए इस तरह से मैं कुछ पहले से नहीं हम दिखाने के लिए ताकि आप देख सकें इस तरह से आप तोड़ के इस तरह से बीच में इस बीच से इस तोड़ दिजी और जो लंबे लंबे आ रहे हैं जो लंबे लंबे हैं यही हमारा देखिए का डीज हुआ है और मैं जब इन्हें अगले मौसम में लगाऊंगी तो इसे मैं जरूर दिखाऊंगी आपको कि किस तरह से लगाते हैं केंदा का फूल बहुत खुशूरत होता है ना और इनकी खुश्बी भी बहुत अच्छी होती है तो इसी तरह से और भी फूलों के जो शीट्स हैं उन्हें मैं जब निकालूंगी तो मैं आपको जरूर दिखाऊंगी ताकि आप भी इन्हें अच्छे से पैक करके रख सकें ताकि अगला मौसम में आपको भी एक काम दे तो जैसा मैं दिखाऊंगी इस तरह से आप भी कर सकते हैं और आप इन्हें रख लीजिएगा अच्छी तरह से सुखा जगा पे तब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और हमारे सभी देखने वाले को बहुत बहुत धन्यवाद ठीक है तो मैं चलती हूँ और फिर मैं अगले सीड के साथ या अगले पौधे के साथ या कुछ भी अगले जनकारी के साथ मैं फिर मिलती हूँ